नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखित कहानी बड़े घर की बेटी के बारे में। बेनी माधव सिंह एक ज़मींदार हैं जिनके दो पुत्र हैं, एक है श्रीकंठ सिंह और दूसरा है लाल बिहारी। श्रीकंठ सिंह जो कि पढ़ा लिखा व्यक्ति है, जबकि दूसरी ओर लाल बिहारी पहलवानी करता है। श्रीकंठ सिंह का विवाह एक बड़े घर की बेटी आनंदी से होता है। आनंदी बहुत ही कम समय में अपनी नई परिस्थितियों के अनुसार ढल जाती है। एक बार लाल बिहारी सिंह दो चिड़िया लेकर आता है। घर में मात्र पाव भर ही घी होता है और आनंदी मांस पकाते वक्त सारा घी उसमें डाल देती है, जबकि दाल के लिए घी नहीं बचता। ऐसे में लाल बिहारी गुस्सा हो जाता है और कहता है, मायके में तो ऐसे घी की नदियाँ बहती हों। यह सुनते ही आनंदी तुरंत जवाब देती है, इतना तो उसके नाई का हार खा जाते हैं। इतने में लाल बिहारी गुस्सा हो जाता है और अपनी खड़ाऊ आनंदी की ओर फेंकता है, जिससे आनंदी की उंगली पर चोट लग जाती है और आनंदी अपने कमरे में चली जाती है। आनंदी श्रीकंठ सिंह का इंतज़ार करती है। श्रीकंठ जो शनिवार को दफ्तर से लौटते थे। पिता और लाल बिहारी दोनों अपने तरीके से यह बात श्रीकंठ को बताते हैं और आनंदी भी सारी बात श्रीकंठ को बताती है। खड़ाऊ वाली बात सुनते ही श्रीकंठ कहता है कि अब या तो लाल बिहारी इस घर में रहेगा और या मैं। और वहाँ गांव वाले एक एक करके जैसे ही उन्हें ये बात चल, पता चलती है, वह अलग अलग बहाने करके बेनी माधव सिंह के घर आने लगते हैं। पिता यह स्थिति भांप जाता है और वह श्रीकंठ सिंह से कहता है कि वह बेसमझ है, उसकी भूल को क्षमा करो। किंतु श्रीकंठ यह सब नहीं समझ पाता और वह कहता है कि अब यह तो यह इस घर में रहेगा और या तो मैं, और अगर आपको यही इतना पसंद है तो मैं यहाँ से चला जाता हूँ। लाल बिहारी अपने बड़े भाई का बहुत आदर करता था। ऐसी बात सुनकर उसे अपनी भूल का एहसास हुआ। आनंदी के द्वार पर वह जाकर बोला, अब मैं भाई को कभी अपना मुंह नहीं दिखाऊंगा, मुझे मेरे अपराध के लिए क्षमा करना। आनंदी दयालु थी, पर उसे पता न था कि ऐसा हो जाएगा। वह पछता रही थी। आनंदी ने श्रीकंठ से कहा, उसे बुला लो, अन्यथा वह कहीं चला जाएगा। जैसे ही लाल बिहारी जा रहा था, आनंदी ने उसका हाथ पकड़ लिया और श्रीकंठ का हृदय भी पिघल गया। उसने उसे गले लगा लिया। यह देखकर बेनी माधव सिंह प्रसन्न हुए और बोले, बड़े घर की बिटिया ऐसी ही होती है, बिगड़ता हुआ काम बना लेती है। गांव के प्रत्येक लोगों ने जब यह बात सुनी तो उन्होंने भी यही कहा कि बड़े घर की बेटियां ऐसी ही होती हैं। यह कहानी संयुक्त परिवार तथा हृदय परिवर्तन जैसे पारंपरिक भारतीय मूल्यों पर आधारित है। धन्यवाद।